हाँ जी, तो मैं अभी वीडियो बनाने जा रहा हूँ बिजनेसेस पे, australia में पॉसिबल बिजनेस। देखो कारें गुजर रही हैं, थोड़ा रियल लगे आपको। australia में बिजनेसेस कौन कौन से हैं जो एक student लो investment से स्टार्ट कर सकता है, पॉसिबल बिजनेसेस सारे, ठीक है, और उसकी ड्रॉबैक्स और उनके benefits, each and everything I will discuss in this series, because from now on मैं जितनी भी वीडियो अपलोड करूँगा वो business रिलेटेड वीडियोज़ होंगी, क्योंकि जॉब्स के हवाले से, student life के हवाले से, और ये जितना भी स्टाफ है ना, थाउजेंड्स ऑफ वीडियोस पड़ी हुई हैं यूट्यूब पे। बट मैं समझता हूँ कि मैं, मेरे जो व्यूअर्स हैं ना, वो अपने आप को जॉब होल्डर ना बनाएं बल्कि business होल्डर बनाएं। तो stay tuned with us, this video is gonna be about car rental business, ठीक है। तो car rental business के बारे में जितनी भी चीज़ें हैं वो मैं डिस्कस करूंगा कि अगर आप आ रहे हो, अगर आपके पास इंडिया पाकिस्तान में पैसे हैं तो आप वो पैसे लेके आओ और यहाँ कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और कैसे वो चीज़ें सारी, each and everything I will be discussing today in this video. Just stay tuned with me, ठीक है। सब्सक्राइब करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मैं कहूँ सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, अगर अच्छी लगे तो दुआओं में याद रखो, ना अच्छी लगे तो गाली ना देना, मेहरबानी, ठीक है। हाँ जी, तो ये देखो मेरी गाड़ी है, मैंने ये रेंट पे ली थी, ली है, ली हुई है, ठीक है। ये बाइक पे, ये बाइक जैसे मेरी अपनी थी, गाड़ी हो, बाइक हो, साइकिल हो, ठीक है, कुछ भी हो, चाहे वो टैक्सी के लिए हो, उसके लिए हो, डिलीवरीज़ के लिए हो, डिफरेंट स्टोरीज़ हैं, डिफरेंट पॉसिबिलिटीज़ हैं और डिफरेंट इनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं। देखो जो छो-, छोटी गाड़ियाँ होती हैं, ठीक है, जो मैंने ली है, ये मैं इसके डेढ़ सौ डॉलर पे करता हूँ, ठीक है, वीकली। और ये गाड़ी कितने की होगी? अराउंड ये तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार डॉलर की गाड़ी है। ये साढ़े तीन हज़ार डॉलर की, चार हज़ार मैक्स कर लो उसकी गाड़ी है। और ये मैं मंथली इसके साढ़े पाँच सौ डॉलर पे कर रहा हूँ। और ख़ुद हिसाब लगा लो कि आपके पाँच छः महीने में, सात आठ महीने में गाड़ी के पैसे निकल जाएंगे। गाड़ी भी आपकी अपनी रहेगी और आपके गाड़ी के पैसे भी आपकी जेब में आ जाएंगे अगर आप इसको रेंट पे देते हैं। बाइक का भी सेम स्टोरी है। बाइक भी जो अच्छी बाइक्स, ये स्कूटर जो डिलीवरीज़ के लिए होती हैं, ये आपको मिल जाएंगी कोई डेढ़ दो हज़ार डॉलर में, ठीक है। मैं सिर्फ आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, बैठ के मैं बात करने वाला हूँ, ऊपर जाके करते हैं बात, ठीक है। मैं एक जगह जा रहा हूँ, वहाँ से वापसी पे फिर आपको ऊपर जाके सारी चीज़ें बताऊँगा। मैं ओवरव्यू दे रहा हूँ जो कि मैं फेस कर रहा हूँ इस वक्त। हेलो एवरीवन, तो प्रॉपर बात करते हैं, आपको सारी चीज़ें बताता हूँ car rental business के बारे में। तीन पार्ट्स में बात करेंगे हम। पहला investment, दूसरा business मेंटेनेंस जो आपका चल रहा होगा, और एंड पे आपकी प्रॉफिट। तीन पॉइंट्स, तीन पार्ट्स में बात करेंगे। पहला तो investment. देखो मैंने पहले आपको बताया है कि मेरी गाड़ी जो मैं अभी चला रहा हूँ जो रेंट पे, वो है कोई चार हज़ार डॉलर की। Let's suppose आप चार हज़ार डॉलर ही लगा लेते हैं, ठीक है, एक गाड़ी। अगर आप दस गाड़ियाँ लेते हो, आपके पास दस गाड़ियाँ होंगी, मैं गाड़ियों की बात कर रहा हूँ, मोटर बाइक्स को आप सिमिलर में ले लेना, लेकिन उसकी investment में आप, आपने कम कर लेनी है, ठीक हो गया। दस गाड़ियाँ ले लेनी है आपने, आपकी वो आएंगी फोर्टी थाउजेंड डॉलर की, फोर्टी थाउजेंड डॉलर की आपकी गाड़ियाँ आ जाएंगी, आपके पास दस गाड़ियाँ आ गई। आपने अब देखो, आप लोग ये कहेंगे कि फोर्टी थाउजेंड डॉलर कहाँ से लेके आए। देखिए australia में अगर आप student वीज़ा गुजारते हो, मैं हमेशा आपको यही रिकमेंड करता हूँ कि business स्टार्ट करना वर्किंग वीज़ा में या पीआर में। मैं कभी नहीं कहता कि आते साल ही आप business स्टार्ट कर दो। हाँ, जो लोग पाकिस्तान में इंडिया में business करते हैं उनके पास इतनी investment है, पाकिस्तान के लिहाज से ये सत्तर ये सेवेंटी लैक्स बनते हैं, ठीक है। तो सेवेंटी लैक्स अगर आपके पास पाकिस्तान में इतनी investment है तो अगर आप यहाँ आते हैं तो within one year, within half year आप ये स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने यहाँ से ही कमाना है तो फिर कोशिश ये करें कि वर्क वीज़ा तक जाएं, तब तक सेविंग करें, ठीक है। सेविंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, पहले करें, हार्ड वर्क करें, जॉब्स करें जितनी आप कर सकते हैं, उसके बाद फिर आपने ये स्टार्ट करना है। मैं ये लिस्ट होगी पूरे बिजनेसेस की, जो आपकी पर्सनैलिटी को सूट करे वो आप करो, ठीक है। पहला तो ये कार रेंटल में आप फोर्टी थाउजेंड डॉलर आपके पास investment और दस गाड़ियाँ आपने ले ली, ठीक है। अब दस गाड़ियों की आपको और इसमें क्या ऐड करना पड़ेगा investment में। पहली बात तो ये आपको इंश्योरेंस लेनी पड़ेगी इन सब चीज़ों, अपने नाम पे इनको ट्रांसफ़र करना होगा, वो सारी इन चीज़ों में इंक्लूडेड होगा। लाइक अगर आप किसी से गाड़ी लेते हैं तो वो आपके नाम पर ट्रांसफ़र कर देना, तो ट्रांसफ़र के भी चार्जेस होते हैं थोड़े से, वो इतना ज़्यादा नहीं होता। जब आप फोर्टी थाउजेंड पे कर रहे हैं तो उसमें से एक थाउजेंड, दो, वन थाउजेंड, टू थाउजेंड अगर और ज़्यादा पे करते हैं तो इतना इशू नहीं है। तो वो चार्जेस, उसके बाद आपको इसकी इंश्योरेंस लेनी पड़ती है, ठीक है। फुल इंश्योरेंस नॉर्मली लोग देते हैं जब वो कार रेंट पे देते हैं। जब गाड़ी ठुक ठुक जाए, कोई ठोक दे गाड़ी, तो उसमें से आपको कुछ पैसे देने होते हैं इंश्योरेंस को, तो आपकी इंश्योरेंस गाड़ी आपकी सारी मेंटेन पूरी कर दे। लेट्स सपोज आपकी चार हज़ार डॉलर की गाड़ी है और आपकी इंश्योरेंस है बीस डॉलर पर मंथ, और बीस डॉलर वो आपने नहीं देने, वो उसी नहीं देने हैं जो गाड़ी चला रहा है, ठीक है। और जब गाड़ी ठुक जाती है तो उसकी जो नॉर्मल पैसे होते हैं देने के लिए वो भी वो ही देगा जो ठोकेगा, आपका उसमें कोई इशू नहीं, सिर्फ आपने इंश्योरेंस प्रोवाइड करने की गाड़ी आपके नाम है, इंश्योरेंस देनी और मेंटेनेंस। मेंटेनेंस क्या होता है कि महीने में एक आधी बार उसकी सर्विस होती है, सर्विस होती है नॉर्मली सौ डॉलर की, एट्टी से वन वन हंड्रेड डॉलर की पर मंथ, ठीक है, एक गाड़ी की पर मंथ में होती है। अगर वो ज़्यादा गाड़ी चलाए, अगर वो एक किलोमीटर्स होते हैं, अगर वो ज़्यादा चला ले दो तीन महीने में तक भी अगर वो उसको लेके चले तो एक दफ़ा होती है। तो वो अगर आपका अपना सिस्टम है घर में, क्योंकि नॉर्मली ये काम कार रेंटल का मैकेनिक खुद करते हैं, वो खुद मैकेनिक होते हैं, उनको मेंटेनेंस के पैसे नहीं देने पड़ते, उनके पास गाड़ी होती है, वो खुद इसकी सर्विस करते हैं, ऑयल चेंज करना होता है दैट्स इट, ठीक हो गया, ये investment. लेकिन अब जब आप दस हज़ार डॉलर की दे देते हैं, मतलब चालीस फोर्टी थाउजेंड डॉलर की आपकी ये गाड़ियाँ दस निकली हुई हैं। अब पर मंथ आपके पास जो आ रही है ना, वो एक गाड़ी से लेट्स सपोज आप छः सौ डॉलर कमा रहे हो, डेढ़ सौ डॉलर पर वीक, जो कि नॉर्मल इससे ज़्यादा है, one eighty, one ninety, one two hundred पे जा रहा है ये, लेकिन मैं वन फिफ्टी आपको बता देता हूँ। ये अब मैं ड्यूरिंग मेंटेनेंस बात कर रहा हूँ, investment होगी, अब मेंटेनेंस क्या है इसकी, ठीक है। आपके पास डेढ़ सौ डॉलर पर वीक एक गाड़ी का आ रहा है, पर मंथ एक गाड़ी का आपके पास छः सौ डॉलर आ रहा है, और आपके पास दस गाड़ियाँ हैं, आपके पास छः हज़ार डॉलर पर वीक आएगा, पर मंथ आएगा दस गाड़ियों से आपकी ग्रोस अर्निंग। अब आप इसमें से प्रॉफिट कैसे निकालना, देखें जी, पहली बात, अगर पर गाड़ी की आपकी दस सौ डॉलर की वो भी गई, मेंटेनेंस, अगर आप खुद मैकेनिक नहीं है तो पीछे आपके पास कितने रह गए, पाँच हज़ार डॉलर। पाँच हज़ार डॉलर आपकी आफ्टर दस गाड़ियाँ अगर आप देते हैं, आफ्टर दैट प्रोसेस आपके पास पाँच हज़ार डॉलर विदाउट डूइंग एनीथिंग। इसमें आपने कुछ नहीं करना, आपने गाड़ी दे दी, दे दी गई, आपने कुछ भी नहीं करना उसको। बस ये है कि उसके साथ कॉन्टैक्ट में रहते हैं कि गाड़ी ठुक ना जाए कहीं, आप गाड़ी की मेंटेनेंस सही कर रहे हैं, अगर वो कुछ भी करेगा तो जो गाड़ी चला रहा है वही इसका जिम्मेदार होगा। और आपने इसमें सिक्योरिटी भी लेनी होती है उससे पहले, जो आपके नॉर्मली चीज़ें रेंट पे लें आपको पाकिस्तान इंडियन में पता होगा। तो पाँच हज़ार dollar per month without doing anything, just laying down on your bed and just thinking about that you have ten cars, that's it. तो यही आपका सारा सिस्टम है। मतलब आपकी जो इंश्योरेंस आप पे कर रहे हैं ना इन्वेस्टमेंट में, वो भी बाद में उसी ने ही देनी है जो गाड़ी चला रहा है। ये डेढ़ सौ डॉलर में वो इंक्लूड होगी जो आपने रेंट रखा हुआ है। मेरी बात समझ रहे हैं? तो पाँच हज़ार डॉलर आपको मंथ में, और इसमें आपको इतनी सिंपल फोर्टी थाउजेंड इन्वेस्टमेंट। आप ये कहेंगे कि इसमें मार्केटिंग क्या होगी। अब मार्केटिंग पता क्या इसमें क्या है? आप पाकिस्तान, हम तो पाकिस्तान इंडिया से हैं, अगर यहाँ पे कोई इटालियन बंदा ये काम करे ना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि उसको पता ही नहीं है पाकिस्तान इंडिया से लोग आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ से यहाँ लोग ज़्यादा हमारे एरिया से आते हैं, देसी लोग। अब हम तो देसी और हमें तो पता होता है, हमें तो हमारे पास लिंक है, हमारे पास ग्रुप्स हैं, ठीक है। फिर आप एडवर्टाइजमेंट करेंगे, फिर हमारे रिलेशंस हैं, ठीक है। लेट्स सपोज अब मैं हूँ, मैं जब का आया हूँ ना, मेरे बाद मेरे दोस्त, मेरे दोस्त खुद के दोस्त पाँच छः आए हैं जिन्होंने आके यहाँ पे रेंट की गाड़ियाँ चलाई हैं या वो आके उन्होंने गाड़ियाँ खरीदी हैं, तो I can provide services to them. और उनके अगर रिलेशन, फिर मैंने यहाँ आके ग्रुप्स ज्वाइन किए, वहाँ पे मैंने एडवर्टाइजमेंट कर दी, फिर मार्केट प्लेस है वहाँ पे एडवर्टाइजमेंट कर दी, और दस गाड़ियाँ रेंट पे देना it's not a big deal. ये ऐसे जानी, मेरे पास आज दस गाड़ियाँ हों, मैं एक वीक के अंदर अंदर सारी दस की दस गाड़ियाँ रेंट पे दे सकता हूँ। That's how this business works, like that's इतना अच्छा अच्छा बिजनेस है ये। इस पर सेम आप बाइक्स कर लो, बाइक्स पे इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी, साइकिल्स होगी उसमें इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी, अर्निंग उसमें कम हो जाएगी, प्रॉफिट कम हो जाएगा, और उसमें आपकी इन्वेस्टमेंट जैसे जहाँ यहाँ फोर्टी थाउजेंड है वहाँ आपके ट्वेंटी थाउजेंड भी नहीं लगने। ये बात समझना है? तो ये इतना सा आसान सा बिजनेस, और ये रियलिटी में आसान है। लोग सिर्फ आपको फुद्दू बनाते हैं कि नहीं यार बिजनेस करना बहुत मुश्किल है, और स्पेशली वो उस कंट्री में जहाँ पे हम किसी को जानते नहीं हैं। ये सब बकचोदी हैं, इतना मसला नहीं होता। जहाँ से सोचो, जॉब्स पे ध्यान दो। मैंने यूट्यूब पर देखे हैं सारे वो जनाबे वाली फ़लाँ जॉब कर लो, मैंने फोर्टी डॉलर पर आवर कर ले, फ़लाँ जॉब कर लो ट्वेंटी डॉलर, ठीक है, इन्वेस्टमेंट जमा करते वक्त आप ये सब काम करो, लेकिन आप इसको लॉन्ग टर्म नहीं लेके जाने, फ्यूचर सोच के रखो ना। अगर आपने फ्यूचर नहीं सोच के रखा तो वही करते रहेंगे जो आज कर रहे हैं, आप दस साल तक भी वही करते रहेंगे। I know people, मैंने एक आंटी को मिला है, पैंतालीस साल पचास साल उसकी उम्र है और स्टिल वर्किंग कर रही है, उसके बच्चे भी हैं। क्या फ्यूचर प्लानिंग नहीं थी? जॉब्स कर रही थी, उसने सोचा बस सारी ज़िंदगी जॉब ही करते रहेंगे। अब मैं अब क्या बताऊँ उसके बारे में, वो औरत है, मैं उनको कुछ नहीं कह सकता।
सोचें कि दस साल मेहनत करो, पाँच साल मेहनत करो, पैसे कमाओ, वर्क वीज़ा पीआर तक अपना सिस्टम सेट करो, उसके बाद अपनी business में ऐड हो जाओ। अब इसके बाद सीरीज़ आने वाली मैं मेन सारी सीरीज़ में जितने भी नॉर्मल business आप कर सकते हैं लो investment में, फोर्टी थाउजेंड australia में इट्स नथिंग। यहाँ पे लोग एक एक मिलियन तक लोग इन्वेस्ट करते हैं अपनी बिजनेसेस में। ठीक हो गया। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी नहीं करो और सब्सक्राइब भी ना करो, I don't care, लेकिन सुन लिया है, समझो, इस पर रिसर्च करो और दुआओं में याद रखो। I don't need your subscription, I don't need your like. Hello.